नमस्कार दोस्तो अमारे यूटूब चैनल में आपका स्वागत है दोस्तो आज की वीडियो बहुत इंपोटेंट है खास है अगर आप लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब जरूर करें और सब्सक्राइब करने के साथ-साथ बेल मोटर होती है थ्री फेस की जिसके अंदर वाइंडिंग करते वकत 6 सेट डाले जाते हैं तो उसमें 12 तार निकलते हैं तो उसके कनेक्षन आज हम आपको बताएंगे उसके डेल्टा कनेक्षन स्टार पर हमने पहले आल्रेडी वीडियो डाल रखी है तो उसको देख सकते हैं औ और स्टार डेल्टा डबल डेल्टा वाली वीडियो हम कल अपलोड करेंगे ठीक है तो आज हम आपको बताएंगे जो 24 स्लोड की जो मोटर होती है ठीक है यह इससे ज्यादा स्लोड की भी मोटर हो जिसके अंदर टोटल 6-7 इंस्टॉल हो ठीक है दो-दो कोईलों के हो या तीन बता रहे हैं उसके उसी मोटर के only delta connection कल हम ने जो डाल ला था उसमें star का बताया था आज हम आपको delta का बताएंगे और कल हम star delta जिसको double delta भी बोलते हैं उसके बारे बताएंगे तो वीडियो को शुरू करते हैं दोस्तों मैंने देखिए यहाँ पर total 6 set बना लिए हैं यह 24 slot की जो मोटर होती है उसमें तो दो-दो कोईलो से बने set होते हैं और ज्यादा slot की होगी तो ज्यादा कोईलो से बने set होंगे लेकिन connection इनके सेम तरीके से ही होंगे तो देखिए यह पहला set है यह दूसरा है तीसरा है चोथा है पांचवा है छटा है छे सेट है तो मैंन पे नमबर डाल देता हूं ताकि आपको कोई दिक्कत ना हो यह है set number 1 set number 2 ठीक है 3 4 5 6 इनके दो-दो हर एक set में दो-दो तार होते हैं ठीक है दो-दो तार होते हैं एक set के अंदर एक inner तार होता है एक outer तार होता है inner तार जो होता है छोटी कोईल का होता है और outer तार वो होता है जो बड़ी कोईल से last में निकलता है तो मैं यह पे इसमें तारे बना देता हूं तो मान लीजिए ये जो मैंने set बना रखा है ये जो अंदर का जो हिस्सा आप देख रहे हैं इसका ये छोटी कोईल है और जो उपर का देख रहे हैं ये बड़ी कोईल है तो छोटी क्वाइल का जो पहला तार होता है छोटी क्वाइल हम पहले डालते हैं तो ये इनर तार हो गया ठीक है इनर मैं आई लिख देता हूँ ये इनर तार हो गया और ये बड़ी जो क्वाइल है इसके उपर सेट में तो यहां से जो तार निकलता है लास्ट में इसको आउटर आप बोल सकते हो यह जो है आउटर तार हो गया सभी सेट के अंदर इसी तरह से होते हैं एक इनर होता है एक आउटर होता है अब इस सेट में भी मैं सभी में बना देता हूँ यह इनर हो गया बड़ी वाली का आउटर हो गया यह आउटर हो गया है, ठीक है, कलर चैंज कर लेता हूँ, दोस्तो, अब इस पर हम मार्ट कर देते हैं, इन्हार आउटर का, ठीक है, तो फेल पहले के बाद हम दूसरे इंस्टोल करते हैं, ठीक है, पहले मैंने ब्लू ले रखा, तो पहले इन्हार इन्हार कर देता हूँ, इनर हो गया आउटर हो गया ठीक है ऐसे चलेगा इनर आउटर इनर आउटर इनर आउटर इनर ठीक है इनर आउटर इनर ठीक है इनर आउटर इनर इसे चलते है यह इनर तार है दर का आउटर तार है ठीक है इनर आउटर इनर आउटर इनर रहे गए यह वाला यह वाला आउटर रहे गए तो टोटल बारा तार है ठीक है छे इनर है छे आउटर है अब इसके करेंगे हम डेल्टा कनेक्शन तो डेल्टा कनेक्शन जो है बहुत ज़्यादा आसान है सबसे पहले हम इनर इनर तारों को सभी को छोड़ देंगे आउटर आउटर को जोड़ना आपको बताते हैं सबसे पहले एक काम करिए पहला सैट आप पकड़िए पहले सैट का आउटर तार आप पकड़िए यह पहले सैट इसका आउटर तार आप पकड़िए ठीक है और इसके सामने जो सैट है जस्ट सामने तो इसके सामने चोथे नंबर गाए तो जो पहले का आउटर पकड़ा है वो चोथे के आउटर से जोड़ देजी जो सामने वाले के आउटर से जोड़ देना है जो आपने सैट पकड़ा है उसका जस्ट जैसे यह पकड़ा तो इसके साथ जोड़ा इसके साथ यह पकड़ा इसके साथ पतलब आमने सामने आपको जोड़ना है आउटर शाउटर तो पहले का आउटर हम चोथे से आप जोड़ते हैं कुले इसके साथ पतलिक जोड़ा इसके साथ पतलिक हैं कि कलर थोड़ा सा चेंज कर लेकता हुए थोड़ा सा कम चल रहा है तो यह आउटर हमने यहां पर जोड़ दिया तो पहले का आउटर चोथे के आउटर से जोड़ दिया इनर इनर बचा दिए अब दूसरे की तरफ बढ़ना है दूसरे की तरफ तो दूसरा हम कलर यहां पर चैंज करेंगे फिर से और दूसरे का आउटर इसके सामने वाली के साथ पांच भी के आउटर के साथ जोड़ना है हमको ठीक है इसको भी हम थोड़ा सा आगे से लेके चलते हैं ताकि समझने में आपको कोई दिक्कत ना हो तो इसको हमने हाँ पर कनेक्ट कर दिया है ठीक है दूसरे का पांच भी के आउटर से आउटर इनर इनर को फिर छोड़ दीजिए फिर तीसरे की तरफ बढ़ते हैं तीसरे की तरफ हम बढ़ते हैं अच्छे से देख लीजी इस डाइग्राम को बाद में आप स्क्रीन सूट कर ले ना काम आ जाएगा बहुत तो अब हम तीसरे का आउटर पकड़ेंगे तीसरे वाले के सामने छटा तो इसके आउटर से हम जोड़ेंगे कि यहां पर हमने इसको कनेक्ट किया है तो इस्टरे समने इसको कि यहां जोड़ेंगे जोड़ दिया है अब देखिए सभी सेटों के आउटर आउटर जोड़ गए है टोटल 12 तार थे 6 बचे हैं 6 इनर तार बचे हैं सभी सेट के अंदर एक इकतार बचे हैं ठीक है इनर तब इनका हम बनाएंगे डेल्टा तो डेल्टा बनाना बहुत ही आसान है पहले सेट का एक तार आपको पकड़ना है पहले सेट का इनर तार आपको पकड़ना है क्योंके आउटर तो जुड़ा हुआ है सभी के तो पहले सेट का तार पकड़ा और दूसरा सेट का तार पकड़ा इन दोनों को एक बना देना है ठीक है तो हमने यहां से पहले का लिया एक तार ठीक है इसी तरह हम दूसरे का भी लेंगे दूसरे का भी हमने ले लिया अब यह एक पॉइंट बन गया है ठीक है एक पॉइंट इसको आप आर बोल सकते हो यह फेश वन बोल सकते हो ठीक उसके बाद दोस्तो हमने पकड़ना है तीसरे का तार तीसरे का तार और चोथे का तो चोथे का तीसरे के साथ जोड़ देना है इनर ठीक है यह बन गया है आपका बी पॉइंट फेश नमबर टू इसको आप बोल सकते हो फेश टू ठीक है अब पकड़ते हैं हम पांचवे और छटे का एक तार जो बचा है उनको आपस में चोड़ देते हैं अब यह जो पॉइंट बचा है इसको आप वाई बोल सकते हो फेश ठीक है तो आपके तीन पॉइंट बन गये हैं यहां पे इसका आप स्क्रीन सूट ले लिजी काम आएगा आपके फेश बन गया है यहां पे पॉइंट पहले का दूसरे का साथ इनर इनर जुड़ कर दूसरे का तीसरे का साथ जुड़ कर point 2 बन गया है पांच वे का छटे के साथ जुड़कर 3 बन गया है, तो ये तीन फेस हैं इसमें आपको केवल जोड़ना है यहाँ पे, यहाँ पे और यहाँ पे तिक है red केवल, blue केवल and yellow केवल या किसी भी color का केवल आप जोड़ सकते हैं किसी में किसी का तो ये तीन फेस ये बन गया है डेल्टा कनेक्शन ये डेल्टा हो गया है यहां पर मैं लिख देता हूँ ये डेल्टा हो गया ठीक है तो यहां पर तीन केवल जूड़ जाएंगे आपकी डेल्टा हो जाएगा एक कनेक्शन ओर होता है जिसको स्टार डेल्टा बोलते हैं कई लोग स्टार डेल्टा कनेक्शन ठीक है स्टार डेल्टा एक बोलते हैं उसको डबल डेल्टा डबल डेल्टा भी बोलते हैं स्टार डेल्टा बोलते हैं उसमें होता क्या है कि मोटर केंजर जो डबल केबल लगती है ना तो उसका कनेक्शन होता है होता तो डेल्टा ही है कनेक्शन तो डेल्टा ही होता है लेकिन उसमें क्या होता है कि दो केबल होती है तो जो भार के तार से देते हैं कैसे बाओर के वढ चेवल के दूरों को निकालते हैं तो यह था डेलटा का connection बारा तारों का तो इस तरह से आप किसी भी 75 मोटर में जो थीरी फैस के उसमें यह connection दे सकते हैं तो कैसी लगी हमारी यह बीडियो अगर वीडियो पसंद आई हो तो लाइक कीजिए दोस्त हम सेर कीजिए चैनल को सिस्क्राइब कीजिए फिर में लिंक की से अनने वीडियो के साथ जैहिं जै भारत